नवस्कार दोस्तों किसान आंदोलन को लेकर लगातार सियासत गरम है और 26 जनवरी के बाद से गरतंद दिवस के बाद से ये सियासत जो है उसका पारा लगातार हाई होता चला जा रहा है और इसी सियासत से जुड़ी हुई एक और आज बड़ी खबर आ रही है कि महराश्ट के बड़े नेता महराश्मे सत्तार उर्दल शिव सेना के सांसत राज्यसभा के और साथे साथ प्रवकता संजे राउत किसान आंदोलन में राकेश टिकैट से मिले हैं और किसान आंदोलन क अपना समर्थन जताया है बताया है कि भाई मैं संदेश लेकर आया हूँ मुक्य मंत्री का मुक्य मंत्री उद्ध्व ठाकरे ने मुझे ये संदेश लेकर भेजा है जो मैं आपको देने आया हूँ राकेश टिकेट से उन्होंने कहा कि महराश्च के सरकार उनके साथ है शिफसेना उनके साथ है और साथे साथ किसी भी तरह की मदद की आपको जरूत होगी हम आपके साथ है उन्होंने यहां से इसमंच से घाजीपूर बॉर्डर से यह ऐलान भी किया तमाम मराठियों से उन्होंने कहा कि भाई अब देश में ज़ूरत इस बात किया गई है कि किसानों को जो भी जहां से भी समर्थन दे पाए वो देने आए गाजीपुर में जिस तरीके से हम देख रहे हैं अलग अलग बॉर्डर्स पर जहां किसान मौजूद है सरकार उनके खिलाफ कीले बिचा रही है दीवार खड़े कर रही है तमाम जुगत कर रही है कि भाई किसान दिली के सरकों के अंदर ना घुस पाएं इसलिए ज़ूरत इ ही इन क्रिशी खानूनों का लगातार विरोध करती आ रही थी हम तो पहले ही कह रहे थे कि ये किसानों के खिलाफ हैं इन्हें बापस लिया जाना चाहिए इसलिए इस किसान आंदोलन का हम समर्थन कर रहे हैं और समर्थन की वज़ा से ही हम को यहां पर मुख्यमंत्री ने बेजा है कि आप जाईए किसान लेताओं से मिलिए और उन्हें बताईए कि शिफसेना उनके साथ है फिर उन्होंने ये भी कहा कि ज़रूत पड़ी तो हम बात भी करवाएंगे शिफसेना देक्स उद्धव ठाकरे से राकेश टिकैट की लेकिन फिलाल उन्होंने यही बता से यहाँ इस बारे में बताईए का वीडियो को लाइक कीजिए का शेयर कीजिए का चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का बहुत बहुत शुक्राइब हमने पहले दिन से पूरे देश के किसानों का यह जो अंदोलन चल रहा है न उसको पूरा समर्तन है और महाराश्ट्र से खास करके आज महाराश्ट्रा के मुख्यमंत्री और शिवसेना प्रभू पुत्लों ठाकरे साब मुझे एक खास भेजा है यहां हम सब को टिके साब को मिलने के लिए कि हमारी पूरी ताकर शिवसेना सरकार आपके साथ है यह कहने के लिए मुझे भेजा है मेरे साथ हमारे पूरे सांसद गणा यहां और मुझे लगता है एक दो दिन में उद्धो ठाकरे साब कुप बात करेंगे टिके साब